दोस्तों, शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग एक के रिजल्ट का आप सभी लोग इंतजार कर रहे हैं और वर्ग एक का रिजल्ट इस हफ्ते के अंत तक आने की संभावना जताई जा रही है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर व्यापम के परीक्षा नियंत्रक महोदय के बयान का, तो एक बड़ा बयान उन्होंने यहाँ पर दिया है। इससे काफ़ी सारे लोगों को निराशा हाथ लग सकती है, चूँकि केंद्र सरकार के द्वारा भी ये नियम लागू किया जा चुका है। मध्यप्रदेश सरकार ने उनतीस जून को अपनी कैबिनेट में फैसला कर दिया है। इसके बाद भी ये नियम लागू नहीं होगा। अभी जो भर्ती हैं उनमें तो देख लेते हैं कि क्या पूरा नियम यहाँ पर peb परीक्षा नियंत्रक महोदय बता रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरी की पूरी जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो ये है कि अभी नहीं मिलेगा भर्ती और प्रवेश में परीक्षा में सवर्ण आरक्षण का लाभ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस वर्ष होने वाली पाँच प्रवेश और दो भर्ती परीक्षाओं में शामिल होने वाले आवेदकों को सवर्ण आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। peb का कहना है कि हम पुराने भर्ती और प्रवेश नियमों के आधार पर ही रिजल्ट घोषित करेंगे, जबकि राजस्थान में सवर्ण आरक्षण घोषित होने के बाद राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने उन्नीस परीक्षाओं के स्थगन की घोषणा की है। अब यहाँ नए आवेदन के बजाय उस श्रेणी में आने वाले आवेदकों से परिवर्तन दस्तावेज मंगाए जाएंगे, क्योंकि बोर्ड का मानना है कि जिस समय ये आवेदन मंगाए गए थे उस समय यह आरक्षण लागू नहीं था और अब यह व्यवस्था लागू हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैबिनेट में छब्बीस जून को ये फैसला हुआ है दस प्रतिशत सवर्ण आरक्षण का, और इसमें आरक्षण उन्हीं सवर्णों को मिलेगा जिनकी सभी स्रोतों से वार्षिक आय आठ लाख रुपए से कम होगी। साथ ही वे मकान के लिए तय किए गए नियमों को फॉलो करते होंगे। कैबिनेट में पास होने वाले पास होने के बाद कई आवेदकों ने कहा है कि घोषित होने वाले रिजल्ट में भी इसका लाभ गरीब लोगों को मिलना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर कई सारे रिजल्ट आने हैं, जिसमें कि general nursing training selection test, इसके अलावा pre agriculture test, diploma in animal husbandry entrance test, pre veterinary fisheries entrance test and pre polytechnic test. भर्ती परीक्षा में संविदा वर्ग एक की उन्नीस हज़ार, वर्ग दो की ग्यारह हज़ार सीटों के रिजल्ट आना है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, दिनेश कुमार शर्मा एक आवेदक हैं। इनका कहना है कि सरकार को लाभ देना चाहिए। इनका कहना है कि आचार संहिता हटने के बाद ही दस प्रतिशत सवर्ण आरक्षण लागू होना था, ये सरकार का तय था और कैबिनेट ने इसमें पास कर दिया है। जुलाई में इस पर अमल शुरू हो जाएगा। जब राजस्थान सरकार अपने यहाँ के युवाओं को लाभ दे सकती है तो मध्यप्रदेश में peb इसका लाभ क्यों नहीं दे रहा है। इसके अलावा कई लोग कह रहे हैं कि ओवरएज हो जाएंगे यहाँ पर। इसके अलावा ये देखिए के एस भदौरिया साहब परीक्षा नियंत्रक हैं peb के, उन्होंने का कहना है कि जो परीक्षाएं हो चुकी हैं उन और उनके रिजल्ट आने में हैं उनमें आरक्षण नियम लागू नहीं होंगे। हमारे पास सरकार के जो पहले के नियम हैं हम उन्हीं को लागू करेंगे, उन्हीं के हिसाब से रिजल्ट घोषित किए जाएंगे, ये कहना है ए के एस भदौरिया साहब का। तो दोस्तों यहाँ पर बात यह है कि राजस्थान में उन्नीस परीक्षाओं का स्थगन हो चुका है, लेकिन मध्यप्रदेश में इस तरीके का नियम लागू नहीं हो रहा है। तो आप लोग इसमें क्या समझते हैं, क्या उचित प्रावधान होना चाहिए? क्या जो आरक्षण के नियम लागू हो चुके हैं वर्तमान में इन परीक्षाओं में लागू होना चाहिए? नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.